IPL 2022 से पहले BCCI को मेगा आक्षन कराना है मेगा आक्षन को पहले दिसंबर के आखरी और जन्वरी 2022 के पहले सब्ताह में आयोजित होने की उम्मेद थी पर BCCI और IPL गौर्डनिंग काउंसल से मिली जानकारी की मताबिक मेगा आक्षन की तारीखें बदल गई हैं इंसाइड स्पोर्ड्स की एक रिपोर्ड के अनुसार IPL 2022 के लिए होने वाले मेगा आक्षन का आयोजन अब अगले साल जन्वरी के तीसरे सब्ताह से पहले नहीं हो पाएगा दरसल इसके पीछे कारण ये है कि BCCI ने अब तक नई फ्रेंशाइजी एहमदाबाद को खिलारियों को खरीदने की पर्मिशन नहीं दी है इसके अलावा मेगा आक्षन से पहले लखनोव और एहमदाबाद की टीम को अपनी टीम के लिए तीन नए खिलारियों को साइन करना है जो कि अब तक नहीं हो सका है SMN निलामी में ही काफी समय लगेगा जिसके चलते IPL 2022 के लिए होने वाला मेगा आक्षन जनवरी के तीसरे और चौथे सब्दा से पहले नहीं हो पाएगा आपकी जानगारी के लिए बतादें कि IPL 2022 में दो नए टीमों के जुड़ने से IPL 2022 दो महिने से अधिक समय तक चलेगा इस बार IPL में सभी दस टीमें 14-14 मैच खेलेंगी जिसमें साथ अपने होम ग्राउन और साथ मुकाबले विपक्षी टीम के मैदान पर खेले जाएंगे हलांकि अभी BCCI ने ओफिशल रूप से IPL 2022 को लेकर के कोई शेडियूल जारी नहीं किया है पर कोरोना महामारी के चलते IPL के पिसले दो सीजन का आयोजन यूई में होने के बाद अगले साल यानि कि IPL 2022 लीग का आयोजन भारत में होने की उम्मीद है आपको हमारी जानकारी कैसी लगी? इसके बारे में हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें साथी हमें ये भी बताएं कि IPL 2022 की दो नई टीमें यानि कि एहम्दाबाद और लखनो किन तीन खिलाडियों को अपने टीम में शामिल करेगी? इसके जवाब हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर दें क्रिकेट की दुनिया जूरी और तमाम खबरों के लिए देखते ही हमारे शैनल को जय है